हेलो दोस्तों, आप लोगों का Neha kitchen में स्वागत है। आज मैं घर में रखे मलाई से दो चीज़ बनाने जा रही हूँ। एक तो घी, दूसरा बहुत ही टेस्टी मिठाई जो मुँह में घुल जाने वाली है। इसके लिए मैं आठ दिनों से दो लीटर दूध से मलाई निकाल कर जमा कर ली हूँ। ये लगभग साढ़े चार सौ ग्राम के लगभग मलाई है। इसे सबसे पहले एक बड़ा पैन में लेंगे और इसे अच्छे से फेंटेंगे। जब भी आपको घी बनाना हो तो फ्रिज से इसे तीन से चार घंटे के लिए बाहर रख लें। उसके बाद ये प्रोसेस करेंगे तब तुरंत ही इससे मक्खन छोड़ने लगता है और इसमें हल्का हल्का पानी नज़र आने लगेगा। इस तरह से तीन मिनट ही हुए हैं और ये देखिए मक्खन इससे अलग हो गया है। अब इसे मीडियम फ्लेम में चढ़ा दे और बीच-बीच में इसे चलाते रहेंगे। इसी तरह से बीच-बीच में चलाते रहेंगे। ये खास ध्यान रखना है कि ये तले से सटे ना। यदि ज़रा सा भी इस तले से सट गया तो घी और मिठाई दोनों का टेस्ट ख़राब हो सकता है। यदि मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आता हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी टच करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और अगर कुछ कमी लगे तो उसके बारे में कमेंट में ज़रूर बताएँ। अब इसका कलर चेंज हो रहा है, मैं इसे ऑफ करके छान ले रही हूँ। इस प्रोसेस से ज़्यादा ही क्वांटिटी में घी निकल पाता है। देखिए, मैं इसे अढ़ाई सौ एम एल वाले गिलास में डाल के दिखा रही हूँ। ये थोड़ा सा ही कम है। अब बचे हुए छेना से मिठाई बनाएँगे। इसके लिए मैं दो पैकेट मिल्क बिकिस दस दस वाला ले रही हूँ। आप चाहें तो इसके जगह पे चॉकलेट बिस्किट भी ले सकते हैं। इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। लो फ्लेम में छेना के साथ इसे भी मिलाकर भूनना है। इसे लगातार भूनते रहेंगे, नहीं तो ये नीचे से जल सकता है। इसमें चीनी 50 ग्राम ही डालेंगे क्योंकि बिस्किट पहले से मीठा है। जब इसका कलर चेंज होने लगे तो इसमें 100 एम एल दूध डालेंगे। इसमें दूध बहुत कम ही डालना है। ये मिठाई थोड़ा ड्राई बनता है, ड्राई ही ये मिठाई ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसे लगातार भूनते रहेंगे। धीरे धीरे ये ड्राई होता जाएगा और इसमें से हल्का हल्का घी निकलने लगेगा।
इस तरह से ये रेडी हो गया है। अब मैं एक प्लेट में हल्का घी लगाकर इसे निकाल ले रही हूँ। यदि आपको बड़ा बड़ा पीस इसमें बिस्किट का नज़र आए तो इसे ठंडा करके फिर से एक बार पीस लेंगे और फिर इसे सेट करने के लिए एक प्लेट या ट्रे में डालकर अच्छे से इसको दबा दबा कर प्लेट में डालेंगे और चारों तरफ़ से बराबर कर लेंगे। इस तरह से दबाते हुए इसे सेट करेंगे और इसे 15 से 20 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। 15 मिनट फ्रिज में रखने के बाद ये बहुत अच्छे से सेट हो जाता है। अब जैसा चाहे वैसा कट कर लेंगे और इसे ड्राई फ्रूट से गार्निश कर लेंगे। ये मिठाई बहुत ही टेस्टी और इसमें भरपूर मात्रा में घी का स्वाद होता है। इसे बड़े और बच्चे दोनों पसंद करते हैं। आप इसे ज़रूर बना के देखें, आपको भी अच्छा लगेगा। इसे मैं आपको सामने से दिखा रही हूँ। इसका टेक्सचर काफ़ी अच्छा लगता है। ये ड्राई और बहुत ही टेस्टी मिठाई बनता है। Thanks for watching.